किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है कि बातों में शक्ति भगवान को भी पसंद नहीं है, इसलिए उन्होंने जुबान में हड्डी नहीं दी है। एक बार एक सेठ ने अपने मैनेजर को किसी काम के बिगड़ जाने पर सेठ ने उसे खूब खरी खोटी सुनाई और फटकार भी लगाई। मैनेजर को गुस्सा बहुत आया, पर वह अपने सेठ को कुछ बोल नहीं पाया। वह अपना गुस्सा किस पर निकाले? वह सीधा कंपनी के स्टाफ के पास गया और सारा गुस्सा अपने कर्मचारियों पर निकाल दिया। अब कर्मचारी किस पर अपना गुस्सा निकाले? वह सारे कर्मचारी जाते जाते अपना गुस्सा गेट पर बैठे वॉचमैन पर उतार दिया। अब वॉचमैन किस पर गुस्सा अपना निकाले? जब वॉचमैन घर गया तो अपना सारा गुस्सा अपनी बीवी पर उतार दिया। अब बीवी क्या करती? बीवी उठी और अपने बच्चों को लगी पीटने और बोलने लगे कि तुम लोग सारा दिन बैठकर टीवी देखते हो, पढ़ना लिखना और कुछ काम तो है नहीं। अब बच्चे गुस्से से घर से निकल गए और सड़क पर सो रहे कुत्ते को पत्थर मार दिया। कुत्ता हड़बड़ाकर उठा और सोचने लगा कि मैंने इन बच्चों का क्या बिगाड़ा है, और गुस्से में उस कुत्ते ने एक आदमी को काट लिया। अब कुत्ते ने जिस आदमी को काटा, क्या आप जानते हैं वह आदमी कौन था? वह वही सेठ जी थे जिन्होंने अपने मैनेजर को डांटा था। अब सेठ जी सोच में पड़ गए कि मैंने इस कुत्ते का क्या बिगाड़ा है जिसने मुझे काट लिया, जबकि वह रोज मेरे पास आता था, दुम हिलाता था। अब आप ही बताइए, बीज किसने बोया था? कुछ समझ में आया? कर्म के फल आपका पीछा नहीं छोड़ते। जाने अनजाने में कितने लोग हमारे व्यवहार से त्रस्त होते हैं, परेशान होते हैं और कितनों का तो बहुत नुकसान भी हो जाता है, जबकि हमें उनका अंदाज़ा भी नहीं होता, क्योंकि हम अपने ही मस्ती में मस्त रहते हैं। परमेश्वर और प्रकृति सब देखते रहते हैं और फिर उसका फल किसी और के निमित्त हमें मिलता है और हमें लगता है कि लोग हमें बेवजह ही परेशान कर रहे हैं। और अंत में मैं यही कहूँगी कि हमें अपने गुस्से पर काबू रखना चाहिए, क्योंकि जिसने अपने गुस्से पर काबू कर लिया वह जीवन जीने में सफल हो जाता है। गुस्सा करने के लिए किसी ताकत की ज़रूरत नहीं होती है, पर गुस्से को काबू करने के लिए बहुत ताकत लगानी पड़ती है। इसलिए तो कहा जाता है कि बातों में शक्ति भगवान को भी पसंद नहीं है, इसलिए उन्होंने जुबान में हड्डी नहीं दी है। अगर आप ऐसे ही आगे वीडियो देखना चाहते तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।